मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। मौसम बदल रहा है। इस बार गर्मी भी बहुत रही, लेकिन अच्छा हुआ कि वर्षा ऋतु समय पर अपने नक्शे कदम पर आगे बढ़ रहा है। देश के कई भागों में झमाझम बारिश से मौसम सुहाना हो गया है। बारिश के बाद ठंडी हवाओं में पिछले दिनों की गर्मी से राहत का अनुभव हो रहा है। और हम सबने देखा है कि जीवन में कितनी ही आपाधापी हो, कितना ही तनाव हो, व्यक्तिगत जीवन हो, सार्वजनिक जीवन हो, बारिश का आगमन ही हमारी मनस्थिति को बदल देता है। आज भगवान जगन्नाथ जी की Rath Yatra देश के कई भागों में बहुत ही श्रद्धा और उल्लासपूर्वक देशवासी मनाते हैं। अब तो विश्व के भी कुछ भागों में भगवान जगन्नाथ जी की Rath Yatra का उत्सव संपन्न होता है और भगवान जगन्नाथ जी के साथ देश का गरीब जुड़ा हुआ है। जिन लोगों ने डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर का अध्ययन किया होगा, उन्होंने देखा होगा कि भगवान जगन्नाथ जी का मंदिर और उसकी परंपराओं की वो बड़ी तारीफ़ करते थे, क्योंकि उसमें सामाजिक न्याय, सामाजिक समरसता अंतर्निहित थे। भगवान जगन्नाथ गरीबों का देवता है और बहुत कम लोगों को पता होगा, अंग्रेजी भाषा में एक शब्द है जगरनॉट, और उसका मतलब होता है ऐसा भव्य रथ जिसे कोई रोक नहीं सकता। और इस जगरनॉट का डिक्शनरी मीनिंग में भी ये पाया जाता है कि जगन्नाथ के रथ के साथ में से ही ये शब्द का उद्भव हुआ है। और इसलिए हम समझ सकते हैं कि दुनिया ने भी जगन्नाथ इस यात्रा को अपने अपने तरीके से किस प्रकार से महात्म्य स्वीकार किया है। भगवान जगन्नाथ जी की यात्रा के अवसर पर मैं सभी देशवासियों को शुभकामनाएँ देता हूँ और भगवान जगन्नाथ जी के श्री चरणों में प्रणाम भी करता हूँ। भारत की विविधता ये इसकी विशेषता भी है, भारत की विविधता ये भारत की शक्ति भी है। रमज़ान का पवित्र महीना सब दूर इबादत में पवित्र भाव के साथ मनाया। अब Eid का त्योहार है। Eid उल फितर के इस अवसर पर मेरी तरफ से सबको Eid की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। रमज़ान महीना पुण्यदान का महीना है, खुशियों को बांटने का महीना है और जितनी खुशियाँ बांटते हैं उतनी खुशियाँ बढ़ती हैं। आइए हम सब मिल करके इन पवित्र उत्सवों से प्रेरणा लेकर के खुशियों के खजाने को बांटते चले, देश को आगे बढ़ाते चले।
रमज़ान के इस पवित्र महीने में उत्तर प्रदेश के बिजनौर के मुबारकपुर गाँव की एक बड़ी प्रेरक घटना मेरे सामने आई। करीब साढ़े तीन हज़ार हमारे मुसलमान भाई-बहनों का परिवार वहाँ उस छोटे से गाँव में बसते हैं। एक प्रकार से ज़्यादा आबादी हमारे मुस्लिम परिवार के भाइयोंबहनों की है। इस रमज़ान के अंदर गाँव वालों ने मिलकर के शौचालय बनाने का निर्णय किया और इस व्यक्तिगत शौचालय के अंदर सरकार की तरफ से भी सहायता मिलती है और उस सहायता की राशि करीब 17 लाख रुपये उनको दी गई। आपको जानकर के सुखद आश्चर्य भी होगा, आनंद होगा, रमज़ान के इस पवित्र महीने में सभी मुसलमान भाइयोंबहनों ने सरकार को ये 17 लाख रुपये वापस लौटा दिए और ये कहा कि हम हमारा शौचालय हमारे परिश्रम से, हमारे पैसों से बनाएँगे। ये 17 लाख रुपये आप गाँव की अन्य सुविधाओं के लिए खर्च कीजिए। मैं मुबारकपुर के सभी ग्रामजनों को रमज़ान के इस पवित्र अवसर को समाज की भलाई के अवसर में पलटने के लिए बधाई देता हूँ। उनकी एकएक चीज़ भी बड़ी ही प्रेरक है और सबसे बड़ी बात है, उन्होंने मुबारकपुर को खुले में शौच से मुक्त कर दिया। हम जानते हैं कि हमारे देश में तीन प्रदेश ऐसे हैं, सिक्किम, हिमाचल और Kerala, वो पहले ही खुले में शौच से मुक्त घोषित हो चुके हैं। इस सप्ताह उत्तराखंड और हरियाणा भी ओडीएफ घोषित हुए। मैं इन पाँच राज्यों के प्रशासन को, शासन को और जनता जनार्दन को विशेष रूप से आभार प्रकट करता हूँ इस कार्य को परिपूर्ण करने के लिए। हम भलीभांति जानते हैं कि व्यक्ति के जीवन में, समाज के जीवन में कुछ भी अच्छा करना है तो बड़ी कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। अगर हमारे हैंडराइटिंग खराब है, अगर उसको ठीक करना है तो लंबे अरसे तक बहुत जागरूक रह करके प्रयास करना पड़ता है, तब जाकर के शरीर की, मन की आदत बदलती है। स्वच्छता का भी विषय ऐसा ही है। ऐसी बुरी आदतें हमारे स्वभाव का हिस्सा बन गई हैं, हमारी आदतों का हिस्सा बन गई हैं कि इससे मुक्ति पाने के लिए अविरत रूप से हमें प्रयास करना ही पड़ेगा। हर किसी का ध्यान आकर्षित करना ही पड़ेगा। अच्छी प्रेरक घटनाओं का बारबार स्मरण भी करना पड़ेगा। और मुझे खुशी है कि आज स्वच्छता ये सरकारी कार्यक्रम नहीं रहा है।
ये जन समाज का, जन सामान्य का एक आंदोलन बनता चला जा रहा है। और शासन में बैठे हुए लोग भी जब जनभागीदारी से इस काम को आगे बढ़ाते हैं तो कितनी ताकत बढ़ जाती है। पिछले दिनों एक बहुत ही उत्तम घटना मेरे ध्यान में आई जो मैं आपके सामने ज़रूर कहना चाहूँगा। ये घटना है आंध्र प्रदेश के विजयनगरम ज़िले की। वहाँ के प्रशासन ने जनभागीदारी से एक बड़ा काम हाथ में लिया। 10 मार्च सुबह 6 बजे से लेकर के 14 मार्च सुबह 10 बजे तक 100 घंटे का नॉन स्टॉप अभियान। और लक्ष्य क्या था? 100 घंटे में 71 ग्राम पंचायतों में दस हज़ार घरेलू शौचालय बनाना। और मेरे प्यारे देशवासियों, आप जानकर के खुश हो जाएँगे कि जनता जनार्दन ने और शासन ने मिल करके 100 घंटे में दस हज़ार शौचालय बनाने का काम सफलतापूर्वक पूर्ण कर दिया। इकहत्तर गाँव ओडीएफ हो गए। मैं शासन में बैठे हुए लोगों को, सरकारी अधिकारियों को और विजयनगरम ज़िले के उन गाँव के नागरिकों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ कि आपने परिश्रम की पराकाष्ठा करते हुए बड़ा प्रेरक उदाहरण प्रस्तुत किया है। इन दिनों Mann ki Baat में लगातार मुझे जनता जनार्दन की तरफ से सुझाव आते रहते हैं। नरेंद्र मोदी ऐप पर आते रहते हैं, माइगोविन पर आते हैं, चिट्ठियों से आते हैं, आकाशवाणी पे आते हैं। श्रीमान प्रकाश त्रिपाठी ने Emergency को याद करते हुए लिखा है कि 25 जून को लोकतंत्र के इतिहास में एक काला कालखंड के रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया है। प्रकाश त्रिपाठी जी की लोकतंत्र के प्रति ये जागरूकता सराहनीय है। और लोकतंत्र एक व्यवस्था ही है, ऐसा नहीं है, वो एक संस्कार भी है। Eternal vigilance is the price of liberty. लोकतंत्र के प्रति नित्य जागरूकता ज़रूरी होती है और इसलिए लोकतंत्र को आघात करने वाली बातों को भी स्मरण करना होता है और लोकतंत्र की अच्छी बातों की दिशा में आगे बढ़ना होता है। 1975 25 जून वो ऐसी काली रात थी जो कोई भी लोकतंत्र प्रेमी भुला नहीं सकता है, कोई भारतवासी भुला नहीं सकता है। एक प्रकार से देश को जेल खाने में बदल दिया गया था, विरोधी स्वर को दबोच दिया गया था। जयप्रकाश नारायण सहित देश के गणमान्य नेताओं को जेलों में बंद कर दिया था।
न्याय व्यवस्था भी आपातकाल के उन भयावह रूप की छाया से बच नहीं पाई थी। अखबारों को तो पूरी तरह बेकार कर दिया गया था। आज के पत्रकारिता जगत के विद्यार्थी, लोकतंत्र में काम करने वाले लोग, उन काले कालखंड को बारबार स्मरण करते हुए लोकतंत्र के प्रति जागरूकता बढ़ाने के निरंतर प्रयास करते रहे हैं और करते भी रहने चाहिए। उस समय अटल बिहारी वाजपेयी जी भी जेल में थे। जब आपातकाल को एक वर्ष हो गया तो अटल जी ने एक कविता लिखी थी और उन्होंने उस समय की मनस्थिति का वर्णन अपनी कविता में किया है। झुलसाता जेठ मास शरद चांदनी उदास, झुलसाता जेठ मास शरद चांदनी उदास, सिसकी भरते सावन का अंतर्घट रीत गया, एक बरस बीत गया, एक बरस बीत गया। सिखचों में सिमटा जग किंतु विकल प्राण विहग, सिखचों में सिमटा जग किंतु विकल प्राण विहग, धरती से अंबर तक, धरती से अंबर तक गूंज मुक्ति गीत गया, एक बरस बीत गया, एक बरस बीत गया। पथ निहारते नयन गिनते दिन पल छिन, पथ निहारते नयन गिनते दिन पल छिन, लौट कभी आएगा, लौट कभी आएगा मन का जो मीत गया, एक बरस बीत गया। लोकतंत्र के प्रेमियों ने बड़ी लड़ाई लड़ी और भारत जैसा देश, इतना बड़ा विशाल देश, जब मौका मिला तो भारत के जन जन के रग रग में लोकतंत्र कैसा व्याप्त है, चुनाव के माध्यम से उस ताकत का प्रदर्शन कर दिया। जन जन के रग रग में फैला हुआ ये लोकतंत्र का भाव, ये हमारी अमर विरासत है। उस विरासत को हमें और सशक्त करना है। मेरे प्यारे देशवासियों, हर हिंदुस्तानी आज विश्व में सर ऊँचा कर करके गौरव महसूस कर रहा है। 21 जून 2017 पूरा विश्व योगमय हो गया। पानी से पर्वत तक लोगों ने सवेरे सवेरे सूरज की किरणों का स्वागत योग के माध्यम से किया। कौन हिंदुस्तानी होगा जिसको इस बात का गर्व नहीं होगा? ऐसा नहीं है कि योग पहले होते नहीं थे, लेकिन आज योग जब एक धागे में बंध गए हैं योग विश्व को जोड़ने का कारण बन गए हैं। दुनिया के करीबकरीब सभी देशों ने योग के इस अवसर को अपना अवसर बना दिया। चीन में the great wall of China, उस पर लोगों ने योग का अभ्यास किया। तो पेरू में world heritage site Machu Picchu पर समुद्र तल से 2400 मीटर ऊपर लोगों ने योग किया। फ्रांस में एफिल टावर की साय में लोगों ने योग किया। यूएई में अबू धाबी में 4000 से अधिक लोगों ने सामूहिक योग किया। अफ़गानिस्तान में हेरात में India Afghan friendship dam Salma बाँध पर योग करके भारत की दोस्ती को एक नया आयाम दिया। सिंगापुर जैसे छोटे से स्थान पर 70 स्थानों पर कार्यक्रम हुए और सप्ताह भर का उन्होंने एक अभियान चलाया है। यूएन ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के 10 स्टैम्प्स निकाले, उन 10 स्टैम्प्स को रिलीज किया। यूएन हेडक्वार्टर में yoga session with yoga masters का आयोजन किया गया। यूएन के स्टाफ, दुनिया के डिप्लोमेट्स, हर कोई इसमें शरीक हुआ। इस बार फिर एक बार योग ने विश्व रिकॉर्ड का भी काम किया। गुजरात में अहमदाबाद में करीबकरीब पचपन हजार लोगों ने एक साथ योग करके एक नया विश्व रिकॉर्ड बना दिया। मुझे भी लखनऊ में योग के कार्यक्रम में शरीक होने का अवसर मिला, लेकिन पहली बार मुझे बारिश में योग करने का सद्भाग्य प्राप्त हुआ। हमारे सैनिकों ने जहाँ माइनस बीस, पच्चीस, चालीस डिग्री टेम्परेचर होता है, उस सियाचिन में भी योग किया। हमारे आर्म फोर्सेस हो, बीएसएफ हो, आईटीबीपी हो, सीआरपीएफ हो, सीआईएसएफ हो, हर कोई अपनी ड्यूटी के साथसाथ Yoga को अपना हिस्सा बना दिया है। इस Yoga दिवस पर मैंने कहा था कि तीन पीढ़ी, क्योंकि ये तीसरा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था, तो मैंने कहा था कि परिवार की तीन पीढ़ियाँ एक साथ Yoga करते हो, इसकी फोटो शेयर कीजिए। कुछ टीवी चैनल ने भी इस बात को आगे बढ़ाया था। मुझ पे काफ़ी फोटो मिले, उसमें से कुछ selected photographs Narendra Modi app पर कंपाइल करके रखे गए हैं। जिस प्रकार से पूरे विश्व में योग की चर्चा हो रही है, उसमें एक बात अच्छी उभर करके आ रही है कि योग से आज की जो हेल्थ कॉन्शियस सोसाइटी है, वो फिटनेस से अब वेलनेस की ओर जाने की दिशा में कदम रख रही है और उनको लग रहा है कि फिटनेस का महत्व है ही है, लेकिन वेलनेस के लिए योग उत्तम मार्ग है।
Respected prime minister sir मैं डॉक्टर अनिल सोनारा अहमदाबाद गुजरात से बोल रहा हूँ। सर मेरा एक सवाल है कि रिसेंटली Kerala में हमने आपको सुना था कि डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे जो बुके एज अ गिफ्ट हम देते हैं उसकी जगह काइंड ऑफ गुड बुक्स हमको देनी चाहिए एज अ मोमेंटो। इस चीज़ का आपने शुरुआत गुजरात में अपने कार्यकाल में भी करवाया था सर, लेकिन अभी इन रिसेंट डेज हमें ये ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। So can we do something, हम क्या इस चीज़ के बारे में कुछ कर नहीं सकते जिससे देशव्यापी तौर पे इस चीज़ का इम्प्लीमेंटेशन हो सके सर?
पिछले दिनों मुझे एक बहुत ही मेरे प्रिय कार्यक्रम में जाने का अवसर मिला। Kerala में अच्छा कार्यक्रम चलता है कुछ वर्षों से, पीएन पनीकर फाउंडेशन के द्वारा चलता है और लोगों को किताबें पढ़ने की आदत बने, लोग किताब पढ़ने की ओर जागरूक हो, इसलिए reading day, reading month celebration किया जाता है। तो मुझे उसके शुभारंभ में जाने का मौका मिला और वहाँ मुझे ये भी बताया गया कि हम बुके नहीं बुक देते हैं। मुझे अच्छा लगा और मुझे भी जो चीज़ मेरे ध्यान से हट गई थी उसका पुनः स्मरण हो गया, क्योंकि जब मैं गुजरात में था तो मैंने सरकार में एक परंपरा बनाई थी कि हम बुके नहीं देंगे, बुक देंगे, या तो हाथ रुमाल, हैंडकरचीफ, उसी से स्वागत करेंगे और खादी का हैंडकरचीफ, ताकि खादी को भी बढ़ावा मिले। जब तक मैं गुजरात में था हम सबकी आदत बन गई थी, लेकिन यहाँ आने के बाद मेरी वो आदत छूट गई थी। लेकिन Kerala गया तो फिर से एक बार वो जागरूक हो गई और मैंने तो अभी सरकार में फिर से नीचे सूचना देना भी शुरू कर दिया है। हम भी धीरे-धीरे एक स्वभाव बना सकते हैं और बुके का आयुष बहुत कम होती है, एक बार हाथ में लिया फिर छोड़ देते हैं। लेकिन अगर बुक देते हैं तो एक प्रकार से घर का हिस्सा बन जाता है, परिवार का हिस्सा बन जाता है। खादी का रुमाल दे करके भी स्वागत करते हैं तो कितने गरीब लोगों को मदद मिलती है, खर्चा भी कम हो जाता है और स्थायी रूप से उसका उपयोग भी होता है। और जब मैं ये बात कह रहा हूँ तो ऐसी चीज़ों का कितना ऐतिहासिक मूल्य होता है। मैं गत वर्ष जब यूके गया था तो लंदन में ब्रिटेन की क्वीन, क्वीन एलिजाबेथ ने मुझे भोजन पे निमंत्रित किया था। एक मातृसहज वातावरण था, बड़े प्यार से उन्होंने भोजन भी कराया, लेकिन बाद में उन्होंने मुझे एक बड़े ही आदर के साथ भावात्मक स्वर में एक छोटा सा खादी का और धागे से बुना हुआ एक हैंडकरचीफ दिखाया और उनकी आँखों में चमक थी। उन्होंने कहा जब मेरी शादी हुई थी तो ये हैंडकरचीफ महात्मा गांधी ने मुझे भेंट में भेजा था शादी की शुभकामना के रूप में। कितने साल हो गए, लेकिन क्वीन एलिज़ाबेथ ने महात्मा गांधी के द्वारा दिया हुआ ये हैंडकरचीफ संभाल के रखा हुआ है। और मैं गया तो उन्होंने इस बात का बड़ा आनंद था कि वो मुझे वो दिखा रही थी। और जब मैं देख रहा तो उनका आग्रह रहा कि नहीं, मैं उसको छू करके देखूँ। महात्मा गांधी की एक छोटी सी भेंट उनके जीवन का हिस्सा बन गया, उनके इतिहास का हिस्सा बन गया। मुझे विश्वास है कि ये आदतें रातों रात नहीं बदलती हैं और जब कभी ऐसी बात करते हैं तो आलोचना भी स्वीकार करना होता है, लेकिन उसके बावजूद भी ऐसी बातें करते रहनी चाहिए, प्रयास करने रहना चाहिए। अब मैं ये तो नहीं कह सकता हूँ कि मैं कहीं जाऊँगा और कोई बुके लेके आ जाएगा तो उसको मना कर दूँगा, ऐसा तो नहीं कर पाऊँगा, लेकिन फिर भी आलोचना भी होगी, लेकिन बात करते रहेंगे तो धीरे-धीरे सुधार भी होगा। मेरे प्यारे देशवासियों, प्रधानमंत्री के नाते अनेक प्रकार के काम रहते हैं, फाइलों में डूबे रहते हैं, लेकिन मैंने मेरे लिए एक आदत विकसित की है कि मुझे जो चिट्ठियाँ आती हैं उसमें से रोज़ाना कुछ चिट्ठियाँ मैं पढ़ता हूँ और उसके कारण मुझे सामान्य मानवी से जुड़ने का एक अवसर मिलता है। भांति-भांति की चिट्ठियाँ आती हैं, अलग-अलग प्रकार के लोग चिट्ठियाँ लिखते हैं। इन दिनों एक ऐसी चिट्ठी मुझे पढ़ने का अवसर मिला, मुझे लगता है कि मुझे ज़रूर आपको बताना चाहिए। दूर सुदूर दक्षिण में, तमिलनाडु में, मदुराई की एक हाउसवाइफ अरुल मोजी सरवनन, उन्होंने मुझे एक चिट्ठी भेजी। और चिट्ठी क्या थी? उन्होंने लिखा कि मैंने अपने परिवार में बच्चों की पढ़ाई वगैरह के ध्यान में रख के कुछ न कुछ इकोनॉमिकल एक्टिविटी करने की दिशा में सोचा, परिवार को थोड़ी आर्थिक मदद हो जाए, तो मैंने MUDRA योजना से बैंक से पैसे लिए और बाज़ार के कुछ सामान ला करके सप्लाई करने की दिशा में कुछ काम शुरू किया। इतने में मेरे ध्यान में आया कि भारत सरकार ने Government e-Marketplace नाम की कोई एक व्यवस्था खड़ी की है। तो मैंने ढूंढा ये क्या है, कुछ लोगों से पूछा, तो मैंने खुद को भी उसमें रजिस्टर करवा दिया। मैं देशवासियों को बताना चाहता हूँ, आपको भी मौका मिले तो आप इंटरनेट पर ई-जेम, E-G-E-M, उसकी विजिट कीजिए। एक बड़ी नए प्रकार की व्यवस्था है। जो भी सरकार में कोई चीज़ सप्लाई करना चाहता है, छोटी-छोटी चीज़ें भेजना चाहता है, बिजली के बल्ब भेजना चाहता है, डस्टबिन भेजना चाहता है, झाड़ू भेजना चाहता है, चेयर भेजना चाहता है, टेबल भेजना चाहता है, बेचना चाहता है, वो उसमें अपना नाम रजिस्टर करवा सकता है। वो क्या क्वालिटी का माल है उसके पास, वो उसमें लिख करके रख सकता है, कितने में वो बेचेगा वो लिख सकता है। और सरकार के डिपार्टमेंट को कंपलसरी है कि उन्होंने उस पर विजिट करना होगा, देखना होगा कि ये सप्लाई करने वाले क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ न करते हुए सस्ते में कौन पहुंचाता है और फिर उसको ऑर्डर करना होता है। और इसके कारण बिचौलिए ख़त्म हो गए, सारी ट्रांसपेरेंसी आ गई, इंटरफेस नहीं होता है, टेक्नोलॉजी के माध्यम से ही सब होता है। तो ईजेम के अंदर जो लोग रजिस्ट्री करवाते हैं, सरकार के सभी डिपार्टमेंट उसको देखते रहते हैं। बीच में बिचौलिए नहीं होने के कारण चीज़ें बहुत सस्ती मिलती हैं। अब ये अरुलमोझी मैडम ने सरकार की इस वेबसाइट पे वो जो जो सामान दे सकती है उसका सारा रजिस्ट्री करवा दी। और मज़ा ये है कि उन्होंने मुझे जो चिट्ठी लिखी है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। उन्होंने लिखा कि एक तो मुझे MUDRA से पैसे मिल गए, मेरा कारोबार शुरू हो गया, ईजेम के अंदर मैंने मैं क्या दे सकती हूँ वो सारी सूची रख दी, और मुझे प्रधानमंत्री कार्यालय से ऑर्डर मिला, पीएमओ से। अब मेरे लिए भी नई खबर थी, पीएमओ ने क्या मंगवाया होगा। तो उसने लिखा है कि पीएमओ ने मेरे से दो थर्मोस खरीदे और 1600 रुपया के मुझे पेमेंट भी मिल गया। ये है एम्पावरमेंट, ये है एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने का अवसर। शायद अरुलमोझी जी ने मुझे चिट्ठी न लिखी होती तो मेरा भी शायद इतना ध्यान नहीं गया होता कि ईजेम की व्यवस्था से दूर सुदूर एक गृहिणी छोटा सा काम कर रही है, उसका माल प्रधानमंत्री कार्यालय तक खरीदा जा सकता है। यही देश की ताकत है। इसमें ट्रांसपेरेंसी भी है, इसमें एम्पावरमेंट भी है, इसमें एंटरप्रेन्योरशिप भी है। Government e-Marketplace, GEM, GeM, मैं ज़रूर चाहूँगा कि जो इस प्रकार से सरकार को अपना माल बेचना चाहते हैं उससे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े। मैं मानता हूँ minimum government and maximum governance का एक बेहतरीन उदाहरण है ये। और इसका लक्ष्य है मिनिमम प्राइस और maximum ease, efficiency and transparency. मेरे प्यारे देशवासियों, एक तरफ हम योग को लेकर के गर्व करते हैं तो दूसरी तरफ हम स्पेस Science में हमारी जो सिद्धियाँ हैं उसके लिए भी गर्व कर सकते हैं। और यही तो भारत की विशेषता है कि अगर हमारे पैर योग से जुड़े हुए हैं, ज़मीन पे हैं, तो हमारे सपने दूर दूर आसमान के उस क्षितिजों को पार करने के लिए भी हैं। पिछले दिनों खेल में भी और विज्ञान में भी भारत ने बहुत कुछ करके दिखाया है। आज भारत केवल धरती पर ही नहीं, अंतरिक्ष में भी अपना परचम लहरा रहा है। अभी दो दिन पहले ISRO ने Cartosat-2 series satellite के साथ 30 नैनो सैटेलाइट्स को लॉन्च किया।
और इन Satellites में भारत के अलावा France, Germany, Italy, Japan, Britain, America, ऐसे करीबकरीब 14 देश इसमें शामिल हैं। और भारत के इस नैनो Satellite अभियान से खेती के क्षेत्र में, किसानी के काम में, प्राकृतिक आपदा के संबंध में काफ़ी कुछ हमें मदद मिलेगी। कुछ दिन पहले इस बात का हम सबको बराबर याद होगा, ISRO ने GSAT-19 का सफल लॉन्च किया था और अब तक भारत ने जो Satellite लॉन्च किए हैं उसमें ये सबसे ज़्यादा वज़नदार हैवी Satellite है। और हमारे देश के अखबारों ने तो उसको हाथी के वज़नों के साथ तुलना की थी। तो आप कल्पना कर सकते हैं कि कितना बड़ा काम अंतरिक्ष के क्षेत्र में हमारे वैज्ञानिकों ने किया है। 19 जून को मार्स मिशन के 1000 दिन पूरे हुए हैं। आप सबको पता होगा कि जब मार्स मिशन के लिए हम लोग सफलतापूर्वक ऑर्बिट में जगह बनाई थी तो पूरा मिशन एक छह महीने की अवधि के लिए था। उसकी लाइफ छह महीने की थी। लेकिन मुझे खुशी है कि हमारे वैज्ञानिकों के इस प्रयासों की ताकत ये रही कि छह महीने तो पार कर दिए, एक हज़ार दिन के बाद भी ये हमारा मंगलायन मिशन काम कर रहा है, तस्वीरें भेज रहा है, जानकारियाँ दे रहा है, साइंटिफिक डेटा आ रहे हैं। तो समय अवधि से भी ज़्यादा, अपने आयु से भी ज़्यादा काम कर रहा है। एक हज़ार दिन पूरा होना हमारे वैज्ञानिक यात्रा के अंदर, हमारी अंतरिक्ष यात्रा के अंदर एक महत्वपूर्ण पड़ाव है। इन दिनों Sports में भी हम देख रहे हैं कि हमारे युवाओं का रुझान बढ़ता चला जा रहा है। अब ये नज़र आने लगा है कि पढ़ाई के साथसाथ खेलकूद में भी हमारी युवा पीढ़ी को अपना भविष्य दिखने लगा है और हमारे खिलाड़ियों के कारण, उनके पुरुषार्थ के कारण, उनकी सिद्धि के कारण देश का भी नाम रोशन होता है। अभी हाल ही में भारत के Badminton खिलाड़ी किदाम्बी श्रीकांत ने इंडोनेशिया ओपन में जीत दर्ज कर देश का मान बढ़ाया है। मैं इस उपलब्धि के लिए उनको और उनके कोच को हृदय से बधाई देता हूँ। मुझे कुछ दिन पहले एथलीट पीटी उषा जी के उषा स्कूल ऑफ एथलेटिक्स के सिंथेटिक ट्रैक के उद्घाटन समारोह में जुड़ने का अवसर मिला था। हम खेल को जितना बढ़ावा देंगे, Sports स्पोर्ट्समैन स्पिरिट भी लेके आता है। खेल व्यक्तित्व के विकास के लिए भी बहुत बड़ी अहम भूमिका अदा करता है। ओवरॉल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में खेल का महात्म्य बहुत है। देश में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है। अगर हमारे परिवार में भी बच्चों को खेल की रुचि है तो उनको अवसर देना चाहिए। उनको मैदान में से उठा करके कमरे में बंद करके किताबों के लिए मजबूर नहीं करना चाहिए। वो पढ़ाई भी करें, उसमें भी आगे बढ़ सकता है तो बढ़े, लेकिन अगर खेल में उसका सामर्थ्य है, रुचि है, तो स्कूल, कॉलेज, परिवार, आसपास के लोग, हर किसी ने उसको बल देना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए। अगले ओलंपिक के लिए हर किसी ने सपने संजोने चाहिए। फिर एक बार मेरे प्यारे देशवासियो, वर्षा ऋतु, लगातार उत्सवों का माहौल, एक प्रकार से ये कालखंड की अनुभूति नहीं होती है। मैं फिर एक बार आप सबको शुभकामनाएँ देते हुए अगले Mann ki Baat के समय फिर कुछ बातें करूँगा। नमस्कार।